Hello everyone, welcome to my channel. I am Neha Narang. तो आइए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज हम जानेंगे Cbse बोर्ड के जो स्टूडेंट्स हैं, क्लास ट्वेल्थ के बच्चे, वो म्यूज़िक की फ़ाइल किस तरीके से प्रिपेयर करें। तो आज का टॉपिक है how to prepare term two practical file music vocal 2021-22। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को कंप्लीट देखें और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। म्यूज़िक की फ़ाइल जो है आप मार्केट से भी परचेज कर सकते हैं और उसमें जो है आप राइट कर सकते हैं। अदरवाइज आप फाइल जो है हैंडमेड बना सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप फाइल को हैंडमेड बनाने जा रहे हैं तो आपको सीधी सी बात है कि उसका कवरअप जो है बनाना पड़ेगा। तो कवरअप जो है आप इस तरीके से किसी भी तरीके से आप डिज़ाइन क्रिएट करके बना सकते हैं और उस पर लिख सकते हैं अपनी नेम, क्लास, स्टैंडर्ड यानी, ठीक है, और सब्जेक्ट और स्कूल। फिर आप नेक्स्ट पेज पे जब आप लिखेंगे तो अगेन आपको लिखना होगा name, class, subject, roll number और क्लास टीचर का नेम। उसके बाद जो आपको थर्ड स्टेप करना होगा वो है आपका इंडेक्स पेज आपको क्रिएट करना होगा। जो जो आपने राइट किया है उसका एक इंडेक्स बनाना होगा, सीरियल नंबर राइट करना होगा, डेट डालनी होगी, टाइटल जो जिस टॉपिक पे आप बनाने जा रहे हो, पेज नंबर और टीचर के साइन हो जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। तो आपके तीन स्टेप रहेंगे अगर आप हैंडमेड बना रहे हैं, और अगर आप मार्केट से परचेज कर रहे हैं तो आपको कवरअप तो उसके साथ मिलता ही है, फाइल का कवर होता ही है, और उसमें जो है आपको नेम, क्लास, सब्जेक्ट ये सब दिया होता है, आपको सिर्फ उसमें राइट करना होता है, और इंडेक्स पेज भी उसमें मेंशन होता है तो उसमें आपको सिर्फ राइट करना होता है, ठीक है। इसके बाद आ, सब स्टूडेंट्स के लिए सेम रहेगा। अब मेन बात इसमें ये आती है कि इसके अंदर हम टॉपिक्स क्या लिखें, ठीक है। तो आइए जानते हैं। जो हमारा प्रैक्टिकल का सिलेबस रहता है वो हमें ये राइट करना है। सबसे पहले हम बात करते हैं राग मालकोस की। तो आपको राग मालकोस का जो है परिचय लिखना है, ठीक है, और उसकी स्वरलिपि लिखनी है। और कैसे लिखनी है, राग मालकोस का जो परिचय है आपका लाइंस वाली पेज में आ जाएगा, ठीक है। और स्वरलिपि की बात करें तो स्वरलिपि आपकी वाइट पेज पर आ जाएगी, ब्लैंक पेज पर आ जाएगी, ठीक है। इस तरीके से आपको नेक्स्ट टॉपिक लिखना है तानपुरे को स्वरों में मिलाने की विधि। तो तानपुरे को किस तरीके से स्वरों में मिलाया जाता है उसके बारे में आपको बताना है लाइंस वाली पेज पर। और तानपुरे, आप तानपुरे को बना भी सकते हो या फिर उसकी फ़ोटो भी पेस्ट कर सकते हो, जैसा आपको कंफर्टेबल लगे। तो जो तानपुरे को स्वरों स्वरों में मिलाने की विधि है उसको तो आप लाइंस वाली पेज पर राइट करोगे, और तानपुरे की जो पिक्चर आएगी वो आपकी उस पर आ जाएगी ब्लैंक पेज पर, ठीक है।
नेक्स्ट आप फयाज खां का जीवन परिचय राइट करोगे। फयाज खां का जीवन परिचय आप लाइन वाली पेज पर राइट करोगे और उनकी जो फ़ोटो है वो ब्लैंक पेज पर आ जाएगी। सेम आगे बड़े गुलाम अली खां का जीवन परिचय, सेम इसी तरीके से आपको बड़े गुलाम अली खां का जीवन परिचय लिखना है लाइंस वाली पेज पर और उनकी जो फ़ोटो है अब वो ब्लैंक पेज पर आ जाएगी। और नेक्स्ट है कृष्ण राव शंकर पंडित का जीवन परिचय, तो कृष्ण राव शंकर पंडित जी का जीवन परिचय आपको लिखना है लाइंस वाली पेज पर और जो उनकी फ़ोटो है वो आपकी ब्लैंक पेज पर आ जाएगी। नेक्स्ट है धमार एवं स्वरलिपि, यानी कि आपको धमार करनी है, किसी भी राग में आप धमार राइट कर सकते हैं और उसकी स्वरलिपि स्वरलिपि सेम आपकी ब्लैंक पेज पर आ जाएगी, ठीक है। तो जिस राग की आप लिखेंगे स्वरलिपि तो उसका वर्णन जो है आपको, जिस राग में आप धमार की स्वरलिपि लिखेंगे तो उस राग का परिचय जो है आपका लाइंस वाली पेज पर आ जाएगा। सेम इसी तरीके से तराना एवं स्वरलिपि, जिस भी राग की आपके पास चॉइस है कि आप मालकोस राग में धमार लिखें और मालकोस राग में तराना लिखें, ठीक है, आपके पास ये इस बात की चॉइस रहेगी। आप किसी भी राग में कर सकते हैं, आप अपने टर्म वन वाले भी राग ले सकते हैं और उनमें भी धमार और तराना कर सकते हैं। सिक्स्थ और सेवन टॉपिक के लिए बात कर रही हूँ मैं, अगेन बता देती हूँ मैं, सिक्स्थ और सेवन टॉपिक में आपके पास चॉइस है कि आप भैरव राग ले, बागेश्वरी ले या फिर मालकोस ले, उसमें धमार लिखें। सेम सेवन क्वेश्चन में आप भैरव राग का, मालकोस का या फिर बागेश्वरी राग का तराना राइट कर सकते हैं। करना क्या है आपको, जो स्वरलिपि होगी धमार की, जब आप स्वरलिपि लिखोगे तो वो आपकी ब्लैंक पेज पर आ जाएगी, क्लियर। और जिस राग की स्वरलिपि लिख रहे हो उसी राग का परिचय आपका किस पर आ जाएगा, लाइंस वाली पेज पर, ठीक है। तो इसी तरीके से आप जिस राग में तराना लिखोगे तो आपके पास चॉइस है, मैं तो यही कहूँगी कि आप मालकोस राग में ही धमार और तराना करें, क्योंकि आपके सिलेबस में मालकोस राग आपको करना ही करना है, तो मालकोस राग की तो आपको जानकारी अच्छे से रहेगी रहेगी और आपके लिए उस, उसी राग में धमार और तराना भी करना ईजी हो जाएगा। अब अब पीछे वाले अगर आप राग को आप करोगे तो भैरव और बागेश्वरी को फिर से आपको सारी चीज़ें वो रिवाइज करनी पड़ेंगी, तो इससे अच्छा है कि आप मालकोस राग में ही धमार लिखें और मालकोस राग में ही आप जो है तराना लिखें, ठीक है। ये थे हमारे Practical File के टॉपिक जो है किस तरीके से रहने वाले हैं। इसी तरीके से अगर मैं आपको बताऊँ कि Practical File का जो सॉरी जो हमारा म्यूजिक का प्रैक्टिकल का सिलेबस है टर्म सेकंड का, तो ये देख लो। आपको प्रैक्टिकल सिलेबस में लर्न क्या करना होगा, मतलब आपका जो प्रैक्टिकल एग्जामिनर, आपको पता है कि आपका एग्जामिनर इस बार आउटसाइड रहेंगे, आपसे बाहर से जो है एक्सटर्नल एग्जामिनर जो है एग्जाम लेने आएँगे, तो आपको उसके लिए क्या प्रिपरेशन रखनी होगी, क्या तैयारी रखनी होगी। तो आपको एक द्रुत ख्याल यानी कि एक छोटा ख्याल जो है आ, करना होगा और उसकी ताने भी करनी होगी राग मालकोस में, ठीक है।
और वन धमार करनी है, आपको किसी भी राग में कर सकते हो, मालकोस, भैरव, बागेश्वरी, बात मैं आपको पहले भी बोल के आई हूँ जब फ़ाइल बनाने के टाइम बात हुई है। और इसी तरीके से आपको एक तराना भी करना है, मालकोस, भैरव या बागेश्वरी, किसी भी राग में आपके पास चॉइस है, तीनों में से एक ही राग में करनी है। Ability to recognise the prescribe raga from the phrases of swars rendered by the examiner तो मतलब आपको स्वरों के द्वारा राग को पहचानना आना चाहिए, आपको एग्जामिनर जो है स्वर के बारे में पूछ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है tuning of tanpura and question regarding it तो मतलब तानपुरे की ट्यूनिंग कैसी की जाती है, स्वरों में कैसे मिलाया जाता है तो इसके रिगार्डिंग भी जो है एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। ये आपका प्रैक्टिकल का ही है सारा कुछ, ठीक है। तो आपको पता चल गया होगा कि आपको Practical File जो है किस तरीके से बनानी है और मैंने आपको सिलेबस भी बता दिया है जो आपका एग्ज़ाम में प्रैक्टिकल में जो आपसे पूछा जा सकता है। तो thank you for watching my video और अगर आप पेड क्लासेस लेना चाहते हैं क्लास ट्वेल्थ CBSE बोर्ड के स्टूडेंट्स तो आप इन नंबर पर जो है कांटेक्ट कर सकते हैं और अगर आपकी कोई भी क्वेरी है देन आप कमेंट कर सकते हैं, उसका रिप्लाई आपको ज़रूर मिलेगा। Thank you.